हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं Lalita Dahiya. दोस्तों, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री nawaz sharif ने एक चौंकाने वाला बयान दिया है और इस बयान में उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि जो kargil युद्ध था उसके पीछे पाकिस्तान की गलती थी। ये किसी भी देश के प्रधानमंत्री के द्वारा दिया गया एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है जो पाकिस्तान की गलती को स्वीकार करता है और भारत की भूमिका को भी स्वीकार करता है कि भारत की शुरुआती दौर पे कोई भूमिका नहीं थी इस युद्ध के पीछे। जब पाकिस्तान की सेना ने घुसपैठ करनी शुरू कर दी थी kargil में, तो भारत के सेना को प्रत्युत्तर देना पड़ा, जवाब देना पड़ा और तत्कालीन परिस्थितियों के चलते ही ये युद्ध भारत और पाकिस्तान को देखना पड़ा। यानी कहीं ना कहीं इस युद्ध के पीछे पाकिस्तान ने अपनी गलती को स्वीकार कर लिया है। आइए इस मुद्दे की संक्षिप्त में परिचर्चा करते हैं। मुद्दा क्या है, आ, क्या मसला है और क्या पूरा का पूरा विवाद है। बैठक हो रही थी आ, मंगलवार को। पूर्व प्रधानमंत्री nawaz sharif पीएमएलएन के अध्यक्ष चुने गए हैं। छह साल बाद इसकी बैठक हो रही थी और इसी बैठक में इन्होंने कई स्टेटमेंट्स दिए, जिनमें से एक स्टेटमेंट काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है भारत के संदर्भ में। और इस स्टेटमेंट में इन्होंने स्पष्ट तौर पे स्वीकार किया कि पाकिस्तान ने भारत के साथ 1999 में जो लाहौर समझौता हुआ था उसका उल्लंघन किया है। ध्यान रखिएगा, यानी ये जो समझौता हुआ इसके उल्लंघन का दोषी पाकिस्तान है। अब ये समझौता क्या था तो ध्यान रखना है हमें। पाकिस्तान ने पांच परमाणु परीक्षण किए, उसके बाद भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी पाकिस्तान की यात्रा पे गए। पाकिस्तान और भारत के मध्य लाहौर समझौता होता है और ये जो लाहौर समझौता था, लाहौर घोषणा पत्र था, ये दोनों देशों के मध्य शांति, समृद्धि, स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए किए जाने वाले प्रयासों की बात करता था, पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी की बात करता था, जो मुद्दे हैं उनका शांतिपूर्ण समाधान की बात करता था और अलग-अलग क्षेत्रों में सहयोग की बात भी इस समझौते के तहत की गई थी। यानी यदि ये समझौता लागू होता तो हो सकता है भारत और पाकिस्तान के संबंध सकारात्मक दिशा में अग्रसित हो सकते थे। लेकिन स्पष्ट तौर पे nawaz sharif द्वारा कहा गया है कि पाकिस्तान के द्वारा, यानी पाकिस्तान की सेना के द्वारा इस समझौते के कुछ ही महीने बाद kargil जिले में घुसपैठ शुरू कर दी गई, जिसके प्रत्युत्तर में यह युद्ध शुरू हो गया। ये कहना है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री nawaz sharif का, ध्यान रखिएगा। अब यहां पे इसी बैठक में इन्होंने एक और मुद्दे की बात की जो इनसे रिलेटेड मुद्दा है। इन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान को परमाणु परीक्षण से रोकने के लिए तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर की पेशकश की थी नवाज शरीफ को, लेकिन इन्होंने लेने से मना कर दिया था क्योंकि ये पाकिस्तान को परमाणु शक्ति संपन्न देश बनाना चाहते थे। इन्होंने राजनीतिक आरोप लगाते हुए कहा कि यदि इमरान खान जैसे व्यक्ति होते तो हो सकता है वो इस पेशकश को स्वीकार कर लेते। साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि कैसे 2017 में झूठे आरोप लगा के इन्हें पद से हटा दिया गया और इनके खिलाफ जो भी मामले थे वो झूठे थे और वर्त जो इमरान खान है उनके खिलाफ जो मामले हैं वो सच्चे हैं। यानी पॉलिटिकल बातें भी इन्होंने इस बैठक में बड़े स्तर पे की। यहाँ पे मैं नवाज शरीफ के बारे में यदि बताऊं तो पनामा पेपर्स मामले में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था जिसके बाद उन्हें अपना पद छोड़ना पड़ा था, ब्रिटेन शिफ्ट होना पड़ गया था। इसके छह साल बाद मंगलवार को वो पीएमएल के निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए हैं और अपने खिलाफ तमाम मामलों को इन्होंने झूठा बताया है और ये कहा इन्हीं मामलों के संदर्भ में 2017 में इन्हें प्रधानमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था। इन्होंने आरोप भी लगाया है कि इन्हें प्रधानमंत्री पद से इसलिए हटाया गया क्योंकि इमरान खान को प्रधानमंत्री पद सौंपने की बात थी जो आजकल जेल में बंद है भ्रष्टाचार के आरोपों में। साथ ही 2014 में भी इन्हें प्रधानमंत्री पद से हटाने का षड्यंत्र रचा गया, आईएसआईएस द्वारा इन्हें संदेश दिया गया, इन्हें इन्होंने मानने से इनकार कर दिया तो इन, इनके खिलाफ अलग अलग हथकंडे अपनाकर भ्रष्टाचार के मामले लगाकर इन्हें पद से हटा दिया गया। ये हमारे पड़ोसी देश की हालत है। यदि हम पड़ोसी देश की सिचुएशन से अपने देश की तुलना करें तो हमारे देश की जो डेमोक्रेसी है आज 75 सालों के बाद भी सुरक्षित है। हमारे देश की जो संस्थाएं हैं, चाहे न्यायपालिका है, वो स्वतंत्र होकर काम करती है, निष्पक्ष होकर काम करती है। हमारे संविधान के संरक्षण के लिए न्यायपालिका ने मूल ढांचे की संकल्पना जैसे तत्वों को उजागर किया जो कहीं ना कहीं हमारे संविधान के संरक्षण के लिए आधारभूत हैं। यहाँ पे यदि हम युद्धों की संकल्पना के आधार पे बात करें तो दोस्तों भारत के जो युद्ध नीति रही है वो कभी भी शुरुआती शुरुआत की नहीं रही है। हमारे जितने भी युद्ध पाकिस्तान से तीन बड़े युद्ध हुए, चाइना से उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ, कभी भी युद्धों की शुरुआत भारत की तरफ से नहीं की गई। हाँ, यदि कोई हम पे युद्ध करेगा तो फिर हमें प्रत्युत्तर देना पड़ेगा, जवाब देना पड़ेगा, तो हमारी युद्ध नीति भी ये रही है। और यदि हम अपनी परमाणु नीति की बात करें, हम परमाणु शक्ति संपन्न बन गए उन्नीस सौ अट्ठानवे में, लेकिन उसके बाद भी हमारी परमाणु नीति ये रही नो फर्स्ट यूज, यानी हम पहले प्रयोग नहीं करेंगे। यदि कोई देश हम पे परमाणु हमला करेगा तो फिर हम प्रत्युत्तर में परमाणु हमले के तौर पे जवाब देंगे। भारत की जो विदेश नीति है, युद्ध नीति है या पड़ोसी देशों के साथ इस तरीके के संबंधों की नीति है, ये जग जाहिर है। और पाकिस्तान की जो करतूतें हैं वो धीरे धीरे सामने आ रही हैं हर संदर्भ में, भले ही कश्मीर में जिहाद को बढ़ावा देना हो, चाहे आतंकवादी गतिविधियों के प्रचार प्रसार की गतिविधियों में संलग्न होना हो, भारत के खिलाफ अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष तौर पे आतंकवादी गतिविधियों में पाकिस्तान बड़े स्तर पे संलिप्त रहा है। और अब तो खुल के पाकिस्तान ने कह भी दिया है कि 1999 का kargil war भी पाकिस्तान का ही दोष था और पाकिस्तान की तरफ से ही पहली बार इस संधि का उल्लंघन किया गया था। तो ये पूरा का पूरा मुद्दा था कि कैसे पाकिस्तान ने 26 साल बाद स्वयं स्वीकार कर लिया कि गलती किसकी थी। हालांकि हमको तो पता ही है क्योंकि हम भारत की विदेश युद्ध नीति से वाकिफ रहे हैं, पूरा विश्व वाकिफ रहा है, लेकिन ऐसे देश के द्वारा इस तरीके का स्टेटमेंट अपने आप में काफी कुछ बयां करता है। आपका क्या कहना है इस विषय पे कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर बताइएगा। इसके साथ ही दोस्तों, यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो हमारे P2I फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं। 28 मई से शुरू हो चुका है, बहुत ही बेहतर मई धमाका सेल चल रही है। यदि आप 28 यानी आज से लेके 31 मई के बीच में आप एडमिशन लेते हैं तो एक बड़ा ऑफर मिल रहा है, मात्र 25,999 में ये बैच आपको मिल जाएगा, लेकिन मात्र 31 मई तक ही ये ऑफर है। तो देर किस बात की, फटाफट जाइए StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या होगा उस लिंक पे जाना है, कोड यूज करना है L D live, L D L I V E, L D live code के साथ ये बैच आपको मात्र 25,999 में मिल जाएगा। ऑप्शनल पे भी मई धमाका सेल चल रही है, 14,999 में आप कोई भी ऑप्शनल ले सकते हैं। हिंदी माध्यम में इतिहास, भूगोल, PSIR, हिंदी लिटरेचर अवेलेबल है। आप मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल Lalita Dahiya academy पे, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे। आशा करती हूँ परिचर्चा आपको अच्छी लगी होगी। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, all thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.